आगरा शहर कांग्रेस कमेटी ने कैंप कार्यालय से लेकर एलआईसी तक पैदल मार्च निकाला और पोस्टर चस्पा कर महामहिम राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। आगरा शहर कांग्रेस कमेटी ने कैंप कार्यालय से लेकर एलआईसी तक पैदल मार्च निकाला और पोस्टर चस्पा कर धरना प्रदर्शन कर नारेबाजी की। कांग्रेस कमेटी के जिला प्रवक्ता अनिल शर्मा ने कहा कि मोदी और अदानी का रिश्ता समझ नहीं आता। मोदी सरकार ने अदानी पर अभी तक जांच क्यों नहीं बिठाई है? इस गहरे आर्थिक संकट के समय में भाजपा सरकार देश के महत्वपूर्ण बुनियादी राज्य को अदानी समूह को भेज रही है और एसबीआई का एलआईसी जैसे सार्वजनिक स्थानों को निवेश करने के लिए मजबूर कर रही है, जिससे गरीब व मध्य वर्ग के लोगों की करोड़ों रुपए की बचत है। साथ ही ये भी कहा कि महामहिम जी कांग्रेस पार्टी हमेशा ही देश के गरीब व मध्यम वर्ग के लोगों की पक्षधर रही है। इन वर्गों के हितों के साथ किए जाने वाले किसी भी प्रकार के कुठाराघात बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारा स्पष्ट मानना है कि सार्वजनिक स्थानों पर जहां पर देश के करोड़ों गरीबों व मध्य वर्ग के लोगों की खून पसीने की कमाई लगी हुई है, उन्हें किसी भी परिस्थिति में व्यक्तिगत हाथों में नहीं सौंपा जाना चाहिए।
देश का पैसा पूरा हमारे प्रधानमंत्री द्वारा अपने मित्र गौतम अडानी के नाम एलआईसी का तमाम पैसा, एसबीआई का तमाम पैसा लोन के रूप में उनको दिया गया। लेकिन जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, उसमें यह खुलासा हुआ कि अडानी जी को जो पैसा दिया गया है, वो जनता की गाड़ी कमाई का जो डूब रहा है, उसके लिए संसद में आवाज़ उठी। संसद में हमारे नेता राहुल गांधी ने ये मांग की कि इसकी जांच जेपीसी के द्वारा कराई जाए। सरकार उसकी जांच कराने को राजी नहीं है।
एक्चुअली मैं जहाँ तक मैं समझता हूँ कि जब तक प्रधानमंत्री अपना मुंह नहीं खोलेंगे, जब तक वो अडानी के खिलाफ जो जांच होनी है उसकी घोषणा नहीं कर देते, तब तक ये चलता रहेगा। क्योंकि हिंदुस्तान की जनता अब ये सुनना चाहती है मोदी जी के मुंह से कि अडानी जी का क्या मामला है। जिस तरीके से आज हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद में उनका जो स्तर गिरा है और देश के अंदर जो हाहाकार मच रहा है, तो उसकी सत्यता जानना चाहती है जनता। तो जब तक प्रदर्शन जारी रहेंगे।
देखिए, जनता की गाड़ी कमाई का पैसा एलआईसी और एसबीआई में लगा होता है और इस पैसे को जबरदस्ती राज्य वो शासन के दबाव में प्राइवेट कंपनियों में लगवाया गया। अडानी नाम पर जो है मोदी जी मुंह नहीं खोल रहे, बताना नहीं चाहते आखिर ये रिश्ता क्या कहलाता है। जनता की गाड़ी कमाई का पैसा डूबने डूब रहा है। कांग्रेस जन जनता के साथ हैं, जनता की लड़ाई लड़ रहे हैं। पूरे भारत में इस लड़ाई को लड़ा जा रहा है। केवल आगरा ही नहीं, उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जनपद में एलआईसी और एसबीआई की ब्रांचों के समक्ष ये विरोध प्रदर्शन जारी है।
प्रातः दर्पण न्यूज के लिए आगरा से आदर्श शर्मा की रिपोर्ट।